हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel computer facts RBL में। आज हम आपको बताएंगे कि CCC का कोर्स जो है कैसे हम कर सकते हैं और क्या-क्या इसकी योग्यताएं होती हैं और कैसे हम इसको कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले बताते हैं CCC का फुल फॉर्म क्या होता है। CCC का फुल फॉर्म क्या होता है? तो CCC का फुल फॉर्म होता है course on computer concept. CCC का जो फुल फॉर्म होता है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट होता है। ये क्या होता है? कंप्यूटर का कोर्स होता है जो थ्री मंथ्स का कोर्स होता है। ये क्या होता है? कंप्यूटर का एक कोर्स होता है जो थ्री मंथ्स का कोर्स माना जाता है। यदि आप CCC के एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है। अब बात करते हैं कि इस, इसमें कौन-कौन से पॉइंट्स हैं। तो सबसे पहले क्या है, ये क्या होता है, एक कंप्यूटर का बेसिक कोर्स होता है CCC जो है। फिर क्या है कि इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं और किसी संस्था के द्वारा भी कर सकते हैं। अगर आप किसी संस्था के द्वारा करते हैं तो वहाँ पे ट्यूशन फीस, लैब फीस और एग्ज़ामिनेशन फीस सारी इंक्लूड होती है। यदि आप यहाँ पे क्या करते हैं, डायरेक्ट करते हैं, यदि आप क्या करते हैं, डायरेक्ट करते हैं तो NIELIT के द्वारा जो फीस ली जाती है वो पाँच सौ नब्बे रुपये आपसे ली जाती है। जो डायरेक्ट फीस होती है वो कितनी होती है, पाँच सौ नब्बे रुपये होती है। ये आपको NIELIT जो है NIELIT में पे करना होता है फॉर्म भरते समय। फिर क्या है कि ये जो कोर्स होता है ये सरकारी नौकरियों में बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स होता है। इसको जब आप CCC करते हैं तो ये जो सर्टिफिकेट होता है ये गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जिससे आने वाली जो एग्ज़ाम्स हैं आपके, जैसे लेखपाल हो गया, इसमें जो है CCC जो है लिया जा सकता है, लेकिन अभी कोई कंफर्म नहीं है कि CCC मांगा ही जाएगा। लेकिन वहाँ पे क्या है कि CCC यदि आपसे CCC मांगते हैं तो अगर यदि आपने CCC किया है तब आप जो है इस फॉर्म को, लेखपाल की वैकेंसी को आप भर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं भर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें कितने क्वेश्चन होते हैं। तो इसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं। इसमें क्वेश्चन जो होते हैं वो टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं और ये जो क्वेश्चंस होते हैं आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों में होते हैं। इसमें क्या है कि आपके सौ क्वेश्चन जो होते हैं तो उसमें से कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं और कुछ ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन होते हैं। पहले क्या होता था, पहले आपके फिफ्टी क्वेश्चन जो होते थे वो ट्रू फॉल्स के होते थे और फिफ्टी क्वेश्चंस आपके क्या होते थे, ऑब्जेक्टिव होते थे। लेकिन अब क्या है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस क्या है कुछ ज़्यादा होते हैं और ट्रू फॉल्स क्वेश्चंस कुछ कम होते हैं। और टोटल जो होते हैं वो आपके हंड्रेड क्वेश्चन ही होते हैं। टोटल जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके हंड्रेड क्वेश्चन ही होते हैं।
अब इसे पास करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो इसे पास करने के लिए आपको 50 परसेंट अंक लाने अनिवार्य होते हैं। 100 क्वेश्चंस में आपको 50 क्वेश्चंस जो है सही करने होते हैं। उसके बाद इसका जो है टाइमिंग क्या होता है, तो इसका टाइमिंग टोटल डेढ़ घंटे होता है या नब्बे मिनट इसका होता है। और इसका जो एग्ज़ाम होता है वो कैसे होता है, वो ऑनलाइन होता है। वो आपको एक कंप्यूटर दे दिया जाएगा, वहाँ पे लॉगिन और पासवर्ड डाल के आपका सिस्टम लॉगिन हो जाता है और वहाँ पे क्वेश्चंस आने लगते हैं। और क्वेश्चन जैसे ही आने लगते हैं आपको क्या करना होता है, बस टिक करना है। यदि ऑब्जेक्टिव है तो वहाँ पे चार ऑप्शंस होते हैं। चार ऑप्शंस का मतलब है options number A, options number B, options number C, options number D, ये चार चार जो है ऑप्शंस होते हैं। इसमें आपको एक टिक करना होता है। यदि ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स होता है तो आपको वहाँ पे करना होगा क्या, वहाँ पे ट्रू होता है और फॉल्स होता है। ट्रू फॉल्स होते हैं तो वहाँ पे आपका क्वेश्चन सही है तो आपको क्या करना है, ट्रू कर ट्रू ट्रू पे टिक कर देना है। यदि क्वेश्चन आपका क्या है गलत है तो आपको क्या कर देना है, फॉल्स पे क्लिक कर देना है। अब देखते हैं इसका जो एग्ज़ाम होता है वो दो भाषाओं में होता है, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है। यदि आप इंग्लिश में देना चाहते हैं तो आप इंग्लिश में दे सकते हैं, यदि आप एग्ज़ाम को हिंदी में देना चाहते हैं तो हिंदी में भी दे सकते हैं। और अब बात करते हैं आप जो है पास करेंगे कितने नंबर पे आप जो है इस इस पेपर को, इस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाएंगे। तो इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए आपको कम से कम पचास क्वेश्चन सही करने होंगे, कम से कम पचास। और यहाँ पे क्या है कि जैसे ही आप क्वेश्चंस को सही करते हैं तो आपके रिजल्ट में जो आता है वो ग्रेड शो करता है, वो ग्रेड शो करता है। यदि आपके क्वेश्चंस क्या हैं ninety ninety five sorry eighty five से एटी फाइव से हंड्रेड के बीच में क्वेश्चन सही हो जाते हैं, आपके एट्टी फाइव से हंड्रेड के बीच में क्वेश्चन सही हो जाते हैं तो आपको ग्रेड जो मिलता है वो एस ग्रेड मिलता है। यदि आपके सेवेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव से और एट्टी फोर तक होते हैं, एट्टी फोर के बीच में नंबर आते हैं तो आपको ग्रेड कौन सा मिलता है, आपको ग्रेड आपका ए ग्रेड बनता है। उसके बाद सिक्सटी फाइव से लेके सिक्सटी फाइव से लेके और सेवेंटी फोर तक आपके नंबर आते हैं तो आपको ग्रेड कौन सा मिलता है, ग्रेड आपका बी ग्रेड मिलता है। उसके बाद फिफ्टी फाइव से फिफ्टी फाइव से फोर्टी, फिफ्टी फाइव से लेके और सिक्सटी फोर तक जो आपके नंबर आते हैं तो वहाँ पे आपका ग्रेड क्या बनता है, सी ग्रेड बनता है, वहाँ पे आपका ग्रेड सी बनता है। फिर यदि आपके फिफ्टी फिफ्टी से फिफ्टी फोर के बीच में आते हैं तो आपका ग्रेड कौन सा बनता है, डी ग्रेड बनता है। यदि आपके क्या है फिफ्टी फाइव से फिफ्टी से कम नंबर आते हैं, मान लीजिए आपके नंबर आते हैं फोर्टी नाइन, तो आपका रिजल्ट क्या माना जाएगा, फेल माना जाएगा। आपका रिजल्ट क्या माना जाएगा, फेल माना जाएगा। तो इसे क्लियर करने के लिए आपको क्या करना होगा कि फिफ्टी से फिफ्टी क्वेश्चंस को सही करने होंगे।
Thank you for watching. CC की अधिक जानकारी के लिए आप हमारे कंप्यूटर हमारे जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, COMPUTER FACTS RBL को। Thank you. इससे संबंधित आपको जो है बहुत सारी वीडियोस इसके बाद आने वाली हैं।